Hello everyone, welcome to my channel. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं class six history chapter twelve culture and science the legacy of ancient India. अगर हमारे इंडिया की बात की जाए तो India has a rich and diverse cultural heritage. शुरू से ही हमारे देश का जो हेरिटेज है, विरासत है, जो संस्कृति है, वो क्या रहा है, रिच रहा है और बाकी कंट्रीज से थोड़ा सा अलग रहा है, हटके रहा है। जो भी हमारे कल्चर, हमारे फेथ, हमारे कस्टम्स, आर्ट, आर्किटेक्चर, लैंग्वेज, ये सारे क्या थे, जो हमारे एंसेस्टर्स थे, जो हमारे पूर्वज थे, उन्होंने भी एक्सेप्ट किया और वो हमें ऑफ़र करके गए, हमारे लिए छोड़ के गए। ये सारी चीज़ें हमें विरासत में मिली है अपने पूर्वजों से। इस चैप्टर में हम अपने कंट्री की जो भी कल्चर लेगेसी है उनके बारे में स्टडी करेंगे। उसके अलावा साइंस और मैथमेटिक्स में क्या-क्या डेवलपमेंट हुए थे वो सारे हम इस चैप्टर्स में पढ़ेंगे। अब देखिए, जो एक ये थे फिलोसोफर थे हिस्ट्री के, अर्नोल्ड टॉयनबी, इन्होंने क्या कहा था, ये इंडिया के बारे में कह के गए थे, एक कोट दिया था इन्होंने इंडिया के बारे में। At this supremely dangerous moment in human history, the only way, way of salvation for mankind is the Indian way. कि ये जो, जो भी ह्यूमन हिस्ट्री का मतलब डेंजरस मोमेंट है, उसमें मोक्ष के लिए, मुक्ति के लिए जो भी एकमात्र रास्ता है वो क्या है, इंडियन वे को अपनाना। ठीक है, भारतीय संस्कृति को अपनाना, भारतीय पथ को अपनाना ही मुक्ति का एकमात्र मार्ग है। अगर कल्चर और लेगेसी की बात करें तो हमारे इंडिया की जो कल्चर और लेगेसी रही है, इनमें क्या-क्या है, इस science, mathematics, art, architecture, literature, इन सभी का समावेश रहा है। ठीक है, हमारी जो लैंग्वेज है, हमारा जो कस्टम है, हमारी यूनिटी, ये सभी क्या है, बाकी कंट्रीज से डिफरेंट है, हमें बाकी कंट्रीज से अलग करती है। लिटरेचर की बात करें तो हमारे काफ़ी सारे ग्रेट वर्क्स हैं लिटरेचर में जो कि संस्कृत लैंग्वेज में लिखे गए हैं। दोनों टाइप के लिटरेचर, रिलीजियस भी और सेक्युलर लिटरेचर भी, जो कि पुराने टाइम में कंपोजिट किए गए थे। जैसे फॉर एग्जांपल वेदास, तो वेदास क्या है, रिलीजियस लिटरेचर है। सबसे पहले ऋग्वेद जो कि हमारा सबसे पुराना वेद है, ठीक है, संस्कृत में जो कि लिखा गया था, इसमें क्या है, कलेक्शन ऑफ प्रेयर्स, ठीक है, जो भगवान के बारे में, जैसे वरुण, अग्नि, सूर्य, ये सभी जो गॉड हुए थे उनके बारे में, उनको, उनके प्रेज में जो पोयम्स लिखी गई है, ठीक है, उनका कलेक्शन है ऋग्वेद में। जो हमारे बाकी त्रिवेद्स हैं वो कौन-कौन से हैं, यजुर्वेद, सामवेद एंड अथर्ववेद। उसके बाद में ऋग्वेद के अलावा हमारे और जो मेन टेक्स्ट हैं वो कौन-कौन से हैं, ब्राह्मण, अरण्यक, उपनिषद, पुराण। ठीक है, पुराण में कौन-कौन से, रामायण, महाभारत, ये सारे हमारे रिलीजियस लिटरेचर के मेन सोर्सेज हैं। पुराण जो है, पुराण में क्या बताया गया है, वैदिक पीपल के ओरिजिन के बारे में, यूनिवर्स के बारे में, गॉड्स के बारे में, जो भी हमारे ऋषि मुनि हुए थे या जो उस टाइम की रूलिंग फैमिलीज थी, कौन रूल करता था यहाँ पे, उन सभी के बारे में डिस्क्राइब किया गया है पुराण के बारे में। टोटल कितने पुराण हैं, 18 पुराण हैं जो बताए गए हैं। उसके अलावा जो महाभारत है, महाभारत किसने कंपोज किया था? जो हमारे ऋषि वेद व्यास हैं, इन्होंने लिखा था। ये क्या बताता है? महाभारत में क्या बताया गया है? जो दो मेन रॉयल फैमिलीज़ है, कौरव एंड पांडव, उनके बीच का स्ट्रगल, उनके बीच जो युद्ध हुआ था, उनके बारे में बताता है। उसी का एक पार्ट जो भगवत गीता है, जो हमारा मेन पवित्र ग्रंथ माना जाता है, हिंदू रिलीजियस की फिलोसफी माना जाता है, ठीक है, ये भी महाभारत का ही एक पार्ट है। उसके अलावा जो दूसरा हमारा एपिक है कौन सा? रामायण। ये किसने लिखा है? महर्षि वाल्मीकि ने। तो इसमें क्या बताया गया है, जो हमारे राजा राम हुए थे अयोध्या के, उनके, उनकी स्टोरी बताई गई है, उनका जो युद्ध हुआ था लंकापति रावण से, उसके बारे में बताया गया है। और क्या मैसेज देता है ये हमारा जो रामायण है, जो हमारा एपिक है, वो क्या मैसेज देता है कि असत्य पर सत्य की जीत या अधर्म पर धर्म की जीत के बारे में ये हमें बताता है। अब जो दूसरे और हमारे लिटरेचर हैं, कौन-कौन से लिटरेचर हुए हैं, जैसे बुद्धिस्ट लिटरेचर, जैन लिटरेचर। तो बुद्धिस्ट और जैन लिटरेचर जो है मेनली कौन से लैंग्वेज में कंपोज किए गए हैं? प्राकृत लैंग्वेज में, ठीक है। ये संस्कृत से डिफरेंट लैंग्वेज प्राकृत में कंपोज किए गए थे और बाद में इन्हें फिर संस्कृत लैंग्वेज में ट्रांसलेट कर दिया गया था। जो हमारा जैन लिटरेचर है उसमें इनिशियली कितने टेक्स्ट थे? 14 टेक्स्ट या स्क्रिप्चर्स थे, जिन्हें क्या बोला जाता था? पूर्वास, ठीक है। और बाद में ये 12 सेक्शन में डिवाइड किए गए, जिसे 12 अंग बोला जाता था। 12 पार्ट में ये डिवाइड किए गए। मेन जो त्रिपिटक थे, ठीक है, क्या क्या नाम है उन मेन त्रिपिटक्स के? अभिधम, अभिधम्म पिटक, विनय पिटक और सुत्त पिटक, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट टेक्स्ट हुए थे जिसमें बुद्ध की, महात्मा बुद्ध की टीचिंग्स के बारे में बताया गया है, जिसे संस्कृत में क्या बोला जाता है? सूत्र, और पाली लैंग्वेज में सूत, ठीक है, उसी को पाली लैंग्वेज में सूत्र और संस्कृत में सूत्र बोला जाता है। जो जातक टेल्स थी, जातक कथाएं क्या होती थी, जिसमें एनिमल्स को कैरेक्टर बनाया जाता था, टॉकिंग एनिमल्स, ठीक है, जो उसके पात्र होते थे वो एनिमल्स को बनाया जाता था स्टोरी के, तो वो होती थी जातक कथाएं। अब ये सारे तो थे रिलीजियस लिटरेचर। अब हम बात करते हैं सेक्युलर लिटरेचर की। रिलीजियस लिटरेचर के अलावा सेक्युलर लिटरेचर जो हुए हैं कुछ एक, वो भी संस्कृत में लिखे गए हैं, जैसे कि अष्टाध्यायी। अष्टाध्यायी जिसका मेन मीनिंग क्या है कि एट चैप्टर्स, ठीक है, अष्ट अध्याय, तो एट चैप्टर्स जो कि मतलब जो ग्रेट ग्रामीण थे हमारे पाणिनि, उन्होंने लिखा था, महर्षि पाणिनि ने। और ये जो है मेन संस्कृत ग्रामर का मेन वर्क माना जाता है, मेन इंपॉर्टेंट वर्क माना जाता है। उसके बाद में और जो मेजर बुक्स हुई हैं, अर्थशास्त्र, इंडिका, हर्षचरित्र और वर्क ऑफ कालिदास, ठीक है, जातक टेल्स, पंचतंत्र, ये सारे, और जो भी फॉरेन ट्रेवलर्स ने जो भी लिखे थी बुक्स वगैरह, ये सारे एग्जाम्पल हैं सेक्युलर टेक्स्ट के, ठीक है। अर्थशास्त्र किसने लिखी थी? कौटिल्य ने लिखी थी। जो, जो इंडिया के पॉलिटिकल सिस्टम के बारे में या आर्ट ऑफ गवर्नेंस उस इसके बारे में पूरा डिस्क्राइब करती है अर्थशास्त्र। और हमारा जो मौर्य एम्पायर था उनके बारे में इंफॉर्मेशन देती है, उनकी मिलिट्री के बारे में, उनकी जो पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेशन थी उनके बारे में पूरा डिस्क्राइब करती है। कौन सी बुक? अर्थशास्त्र। उसकी जो लिखी थी किसने? कौटिल्य ने लिखी थी, ठीक है। उसके अलावा जो दूसरी बुक है इंडिका, ठीक है, ये मेगस्थनीज किसके बारे में बताती है? जो उस टाइम का पॉलिटिकल सोशल इकोनॉमिक पीरियड था मौर्य एम्पायर का, पाटलिपुत्र का, उसके बारे में डिस्क्राइब करती है ये बुक इंडिका। ये जो मेगस्थनीज थे ये भी फॉरेन ट्रेवलर थे जो चंद्रगुप्त के टाइम में आए थे, राजदूत थे ये जो चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम में उनके पीरियड में ये रहते थे, यहाँ इंडिया आए थे। उसके बाद में हर्ष चरित्र जो कि किंग हर्षवर्धन की बायोग्राफी है, जो कि किसने लिखी थी? उनके जो कोर्ट पोइट थे बाणभट्ट, उन्होंने लिखी थी। उसके बाद में और जो कालिदास जो ग्रेट पोइट हुए हैं उनके जो कुछ वर्क्स हैं, कौन कौन से फेमस वर्क्स हैं उनके? मेघदूत, रघुवंशम, ऋतुसंहार, कुमार संभव, अभिज्ञान शाकुंतलम, ये जो मेन फेमस वर्क हुए हैं। ये चंद्रगुप्त सेकंड या जिन्हें और क्या बोला जाता था, विक्रमादित्य, ये हमने पिछले चैप्टर में इनकी स्टोरी पढ़ी थी। तो उनके पीरियड में कालिदास थे, एक संस्कृत स्कॉलर थे, ठीक है, कोर्ट पोइट भी थे उनके। तो उन्होंने ये सारी जो बुक्स थी वो लिखी गई थी। उसके अलावा जो फॉरेन ट्रेवलर्स आए थे उस टाइम में उनके थ्रू जो बुक लिखी गई थी, मेन फेमस ट्रेवलर जो थे कौन कौन से थे? फाहियान जो चंद्रगुप्त सेकंड के टाइम में आए थे और गुप्ता एम्पायर के बारे में काफ़ी सारी जो डिस्क्रिप्शन है उन्होंने दिया गुप्ता एम्पायर के टाइम में। उसी के उन्हीं के तरह एक कौन थे? ह्युनसेंग, ये ह्युनसेंग भी आए थे हर्षवर्धन के टाइम में, तो इन्होंने भी जो बुक्स लिखी है वो भी एक सेक्युलर लिटरेचर का पार्ट है। उसके बाद में संगम लिटरेचर हुआ था, हमने जब साउथ के बारे में, जो साउथ हमारी कंट्री का साउथ पार्ट है उनके बारे में स्टडी करती की थी, वहाँ के किंग्स के बारे में, तो हमने उसमें पढ़ा था संगम लिटरेचर हुआ था। इसमें जो भी बुक्स लिखी गई है तमिल लैंग्वेज में लिखी गई है, साउथ किंगडम्स के बारे में बताते हैं, इंडिया के जो साउथ किंग्स हुए थे उनके बारे में। उसके बारे में द सिलप्पदिकारम, ये इलेंगो के थ्रू लिखी गई है 1800 ईयर्स अगो। उसके बाद में मणिमेकलई, ये किसने लिखी थी? सत्यनार ने लिखी थी, लगभग 1400 साल पहले लिखी थी। ये सारे फेमस तमिल एपिक्स हुए हैं, ठीक है, तमिल लैंग्वेज में ये लिखे गए हैं। इंडिया के आर्ट एंड आर्किटेक्चर की बात करें, आर्ट में मेन फेमस चीज़ें जो हैं स्कल्पचर, जो आर्टिशंस थे इंडिया के, the artisans of ancient period excelled in making sculptures, इतने फेमस स्कल्पचर्स हुए हैं जो बिल्कुल रियलिस्टिक लगते हैं, जैसे कि एक डांसिंग गर्ल का फिगर, फिगर मिला है, उसके अलावा प्रेस्ट किंग का जो कि स्कल्पचर्स के मेन एग्जाम्पल हैं, उसके अलावा अशोक के जो पिलर हैं, और जो अभी हमें सारनाथ से जो मिलता है हमारा लॉयन कैपिटल, ठीक है, जो कि इंडिया का नेशनल एम्बलम है। तो ये सारे जो हैं मेन ग्रेट एग्जाम्पल हैं स्कल्पचर के। उसके अलावा हमारे पेंटिंग की बात करें तो काफ़ी सारी प्री हिस्टोरिक पेंटिंग है जो कि पाई गई है, भीमबेटका केव्स में पाई गई है। उसके अलावा अजंता एलोरा केव्स में पाई गई हैं जो पेंटिंग्स, ये जो बनाई गई हैं पेंटिंग्स, ये किस पर बनाई गई हैं? तो बुद्ध की लाइफ के जो सीन्स हैं उस पर और जातक टेल्स जो हैं उनके सीन्स बनाए गए हैं इस पेंटिंग में। इन पेंटिंग को क्या बोला जाता है? मुरल्स, ठीक है। और इसमें जो कलर्स यूज़ किए गए हैं वो बिल्कुल रियल या नेचुरल मटेरियल से बनाए गए थे, इन पेंटिंग्स में यूज़ किए गए कलर। अब आर्किटेक्चर की बात करें तो उस टाइम में काफ़ी सारे स्तूप, विहार, चैत्य, मोनेस्ट्री, टेम्पल्स, पिलर्स ये सारे बनाए गए थे एंशिएंट पीरियड में। उसमें से जो कुछ ये बनाए गए हैं आर्किटेक्चर, उनमें पेंटेड हॉल बनाए गए हैं, काफ़ी सारे स्कल्पचर्स बनाए गए हैं। और ये सारे जो मंदिर वगैरह, स्तूप वगैरह जो बनते थे, काफ़ी खर्चा लगता था, मतलब इतना बड़ा बनाने में उनकी में एक्सपेंस तो होगा ही। तो जो राजा महाराजा होते थे पुराने टाइम के, या फिर जो क्वींस होती थी, रानियाँ होती थी, वो बनवाते थे ये लोग। और उनके लिए देखिए क्या क्या मेन चीज़ें जो लगती थी। सबसे पहले तो जो फेमस, जो उसमें स्टोन लगेगा, ठीक है, जो भी बना रहे हैं आर्किटेक्चर, जो भी बन रहा है, कोई भी स्तूप बन रहा है, तो उसमें जो स्टोन लगना है, सबसे पहले जो उसकी फेमस साइट होती जो थी, जो उसकी रिलेवेंट साइट होती थी, वहाँ से उस स्टोन को मंगाया जाता था, ट्रांसपोर्ट करवाया जाता था। उसके बाद जो वो स्टोन्स हैं उनको फिर शेप में कट किया जाता था, शेप दिया जाता था जिस शेप में बनाना है। उसके बाद फिर उन्हें जो पिलर्स हैं, वॉल्स हैं या फ्लोर हैं या सीलिंग्स हैं, जहाँ भी लगाना है, फिर उन्हें वहाँ प्रॉपर पोजीशन में फिक्स किया जाता था। तो ये काम जो भी आर्टिशंस होते थे, क्राफ्ट पर्सनस होते थे, जो करते थे, जो इन्हें ब्यूटीफुली कट करते थे, कार्व करते थे, उन्हें डेकोरेट करते थे, उन्हें फिर कौन पे करता था? जो किंग होती थी या क्वीन होती थी, जो खजाना होता था, ठीक है, शाही खजाना होता था, उनसे उन्हें पे किया जाता था। फिर पैलेसेस की बात करें तो पैलेसेस के बारे में ज़्यादातर डिस्क्रिप्शन या ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन जो हमें मिलती है मेगस्थनीज की बुक से मिलती है, जो चंद्रगुप्त मौर्य की कोर्ट में आए थे। उसके अलावा भी जो और एम्बेसडर्स थे या फॉरेन ट्रेवलर्स थे, उनसे भी हमें पैलेसेस के बारे में पता चलता है। गुप्ता पीरियड के टाइम में मेन जो पैलेसेस बने थे वुड से बने गए थे, वुड को कार्व किया गया था, उससे बने गए थे। तो ये सारे पैलेसेस के ग्रेट एग्जाम्पल्स थे। उसके अलावा स्तूप की अगर हम बात करें तो स्तूप क्या है? बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट का एक टाइप है, ठीक है। ये कैसा होता है? डोम शेप्ड, मतलब इस शेप में ये स्तूप बना होता है। इसके साथ सेंटर में क्या होता है? एक चैम्बर बना होता है। डोम शेप्ड मतलब इस टाइप से ये गोल शेप में बना होगा और इसके सेंटर में क्या होगा? एक चैम्बर बना होगा, चैम्बर बना होता है। जो गौतम बुद्ध थे उनकी डेथ के बाद क्या हुआ, उनकी बॉडी का तो दाह संस्कार कर दिया गया, लेकिन उनके जो रिमेन्स बचे हुए थे, जैसे उनके एशेज, उनके टीथ, उनके बोन्स, ये सारे उनके फॉलोअर्स में डिवाइड कर दिया गया था। तो ये इन्हें बुद्ध के रेलिक्स बोला जाता है। जो भी चीज़ें उनकी बची हुई थी, उनकी निशानी थी, उन्हें क्या किया, जो और भी मोंक्स थी, ठीक है, उनके बीच बांट के उन लोगों ने क्या किया, इन्हें स्तूप में रखा, ठीक है, और सेफ्टी से रखा था, उन्हें सील पैक करके कास्ट में उन्हें स्तूप में रखा गया। ये जो फ़ेमस स्तूप्स हैं कहाँ कहाँ बनाए गए हैं, जैसे सांची का स्तूप काफ़ी फ़ेमस है, उसके बाद में धमेक स्तूप काफ़ी फ़ेमस है, सारनाथ का स्तूप काफ़ी फ़ेमस है। ये सारे स्तूप्स के मेन एग्जाम्पल हैं, स्तूप्स के स्ट्रक्चर्स हैं। उसके बाद में जो और स्तूप्स बने हैं कहाँ कहाँ, अमरावती महाराष्ट्र में, भरहुत, ये सारे भी काफ़ी मैग्निशियंट स्तूप्स हैं। मेन जो स्तूप्स होती थी उनके चारों ओर क्या बना होता था, स्टोन फेंस बना होता था। और ये जो पाथ बना होता था इसे क्या बोला जाता था, प्रदक्षिणा पाथ, ठीक है। ये जो स्तूप्स होते थे इनके काफ़ी सारे गेटवेज होते थे जिन्हें किससे डेकोरेट किया जाता था या इन, मतलब इन्हें बहुत अच्छे से डेकोरेट किया जाता था और इन पर जो पेंटिंग्स कार्व की जाती थी वो गौतम बुद्ध की लाइफ से रिलेटेड होती थी, उनकी लाइफ के बारे में कोई स्टोरी बताती थी। उसके बाद में विहार और मोनेस्ट्रीज की बात करें तो काफ़ी सारे प्लेसेस हैं जहाँ पे बुद्धिस्ट जो मॉन्क्स थे, बुद्धिस्ट जो भिक्षु भिक्षुकाएँ थे वो लोग रहते थे। तो इनमें से कुछ जो थी वो एक केव्स के रूप में, गुफाओं के फॉर्म में थी जो कि हिल्स को काट के बनाई गई थी। इसका जो ग्रेट एग्जाम्पल है जो अशोक के पीरियड से मिलता है, बारह बार केव्स, ठीक है, ये गया बिहार के पास में है। उसके बाद में चैत्य और वर्शिप हॉल की बात करें, उस टाइम में काफ़ी सारी चैत्य और केव टेम्पल्स बनाए गए थे वेस्टर्न और साउदर्न इंडिया में। जो एक फेमस जो ये केव है कार्ले, ये पुणे के पास में, ये इसका ग्रेट एग्जाम्पल है। उसके बाद में टेम्पल्स की बात करें तो काफ़ी सारे टेम्पल्स भी बनाए गए साउथ इंडिया में, जो टेम्पल्स के ग्रेट एग्जाम्पल मिलते हैं हमें, जैसे सातवाहन जो डायनेस्टी थी, इन्होंने काफ़ी सारे केव टेम्पल्स बनाए थे वेस्टर्न पार्ट में, डेक्कन के वेस्टर्न पार्ट में, जैसे कि Ajanta Ellora temples, cave temple था, गुफाओं को काट के बनाया गया था। उसके बाद में गुप्ता पीरियड के जो टेम्पल्स थे वो कैसे होते थे, सिंपल फ्लैट और जो इनकी रूफ्स होती थी वो ऑर्नेट या एलिगेंट नहीं होती थी। जैसे दशावतार टेम्पल है, ये देवगढ़ झांसी के पास है यूपी में, ये इसका अच्छा एग्जाम्पल है। उसके अलावा जो भीतर गांव कानपुर के पास जो टेम्पल्स हैं सांची में, वो भी ऐसे ही हैं स्टाइल और स्ट्रक्चर में। ये किससे बने हैं, ब्रिक्स और स्टोन से बने हुए टेम्पल्स हैं। उसके बाद में जो पल्लव डायनेस्टी है, इन्होंने जो रथ टेम्पल, शोर टेम्पल बनाए थे महाबलीपुरम में, और उसके बाद में कैलाशनाथ टेम्पल बनाया था कांचीपुरम में। चालुक्य डायनेस्टी है, इन्होंने भी जो टेम्पल्स बनाए थे जो विष्णु और शिव जो हैं उनको समर्पित किए गए, उनके उनके लिए बनाए गए ये टेम्पल्स पट्टाडाकल में, ऐहोल में, वतपी में। साउथ इंडिया में काफ़ी सारे टेम्पल्स बने थे, फेमस टेम्पल्स के लिए जाना जाता था उस टाइम। साउथ के किंगडम्स जो हुआ था उनकी जो डायनेस्टीज़ हुई थी उन्होंने फेमस टेम्पल्स बनाए थे। नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के जो टेम्पल्स थे उनमें जो मेन कॉमन फीचर्स होते थे वो कौन-कौन से हैं, जैसे कि गर्भगृह। सभी के टेम्पल में जो भी नॉर्थ इंडिया में बनते थे या साउथ इंडिया में बनते थे तो गर्भगृह जरूर होता था।
गर्भगृह का क्या है, जो मेन श्राइन होता था जहाँ पे है ना जो प्राइस जो पंडित वगैरह होते थे वो रिचुअल्स करते थे या वो जो वर्शिप करते थे जहाँ पे बैठ के, उन्हें बोला जाता था गर्भगृह, ठीक है, मेन सेंटर पार्ट उन्हें बोला जाता था गर्भगृह। उसके अलावा शिखर और विमन, जो गर्भगृह का टॉप पार्ट होता था उसे शिखर या विमन बोला जाता था। उसके बाद नेक्स्ट आता है मंडप, जहाँ पे जो भक्तजन होते थे वो बैठ के जो प्रेयर्स करते थे उन्हें मंडप बोला जाता था। तो गर्भगृह जहाँ पे जो पंडित होता था, प्राइस्ट जो होता था, वो जो अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, वो जो पूजा पाठ कर रहे हैं, तो वो जगह गर्भगृह हो गई। उसके ऊपर का पार्ट विमन या शिखर हो गया। उसके बाद जहाँ जो भक्तजन बैठ रहे हैं उन्हें मंडप बोला जाता था। तो ये सारी जो कॉमन चीज़ें थी जो साउथ इंडिया और जो नॉर्थ इंडिया थे दोनों के टेम्पल्स में पाए जाते थे और टेम्पल्स के लिए काफ़ी फेमस थी हमारी कंट्री, काफ़ी मेन फेमस जो टेम्पल्स हुए जैसे मीनाक्षी टेम्पल वगैरह ग्रेट एग्जाम्पल है उस टाइम का। तो ये था जो हमारा चैप्टर्स ट्वेल्व। अब जो इसका नेक्स्ट पार्ट है वो हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में।